Good morning everyone. Pinus का वीडियोस हम देख रहे थे और पिछले वीडियोस में हमने क्लासिफिकेशन कर लिया, मॉर्फोलॉजी कर लिया और रूट की एनाटमी के बारे में भी पढ़ लिया है। इस वीडियो के अंदर हम एनाटमी देखेंगे, लेकिन स्टेम की आंतरिक संरचना तने की किस प्रकार से होती है, यह हम इस वीडियो में आपको जानकारी उसके बारे में देंगे। तो शुरू करते हैं एनाटमी स्टेम से। सबसे पहले एनाटमी स्टेम की जब हम शुरू कर रहे हैं तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हमने मॉर्फोलॉजी में जब पढ़ा था तो ये पढ़ा था कि दो प्रकार की ब्रांचेस या दो प्रकार के शूट होते हैं। एक होता है लॉन्ग शूट और एक होता है ड्वार्फ शूट। तो इसमें अभी जो हम एनाटमी इसमें पढ़ रहे हैं वो हम लॉन्ग शूट के बारे में पढ़ रहे हैं कि वह किस प्रकार से उसकी आंतरिक संरचना किस प्रकार की होती है। तो सबसे पहले आउटलाइन अगर डायग्राम देखा जाए या आउटलाइन देखी जाए शूट की, तो सर्कुलर नहीं होती है वो, मतलब बिल्कुल गोल नहीं होती, वेवी पाई जाती है। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारे लीफ बेसेस प्रेजेंट होते हैं। लीव्स भी आपको बताया था दो प्रकार की होती हैं, एक तो स्केली लीव्स होती हैं और एक फोलिएज लीव्स होती हैं। तो जो स्केली लीव्स हैं वो बिल्कुल शूट के ऊपर प्रेजेंट होती हैं। तो जब आप टीएस काटते हो तो वो स्केली लीव्स भी साथ में उनका जो बेस होता है वो कटता है, तो इसलिए वह आउटलाइन में वेवी स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है, बिल्कुल गोल नहीं दिखाई देता। तो इसलिए पहला पॉइंट है कि स्ट्रक्चर वेवी है। दूसरा कि आउटर मोस्ट जो लेयर है वह single layered thick walled epidermis है जो कि क्यूटिकुलराइज्ड है, और उसके बाद आपको अंदर मल्टी लेयर्ड कॉर्टेक्स दिखाई देता है। आउटर लेयर्स जो हैं कॉर्टेक्स की वह स्क्लेरेनकाइमा सेल्स की बनी हुई होती हैं और जो इनर लेयर्स होती हैं वह पैरेन्काइमा की बनी हुई होती हैं। जो इनर लेयर है पैरेन्काइमेटस, उस कॉर्टेक्स रीजन के अंदर रेजिन कैनाल्स देखी जाती हैं, मतलब पाई जाती हैं रेजिन कैनाल। अगर हम स्टील की बात करते हैं तो स्टील यहाँ पर यूस्टिलिक और पॉलीफेसिकुलर एंडार साइफेनोस्टील पाया जाता है। मतलब कि कि जो स्टील है उसमें साइफनोस्टील से मतलब होता है जिसके अंदर की पिथ पाया जाए। आपने ये कंडीशन उसमें पढ़ी है, टेरिडोफाइट में भी मैंने आपको टाइप्स ऑफ स्टील एक पूरा वीडियो है टाइप्स ऑफ स्टील का, जिन भी स्टूडेंट्स ने अगर नहीं देखा है प्लीज़ देखिए, उसमें आपको स्टीलर सिस्टम समझ में आएगा और वो इम्पॉर्टेंट प्रश्न भी बनता है टेरिडोफाइट के केस में। तो स्टील जो है यूस्टिलिक कंडीशन से मतलब है आपको बहुत सारे वस्कुलर बंडल्स दिखाई देते हैं और एंडार्क साइफेनोस्टील है, मतलब कि अंदर की तरफ में आपको पिथ यहाँ पर दिखाई देता है। अब वस्कुलर बंडल्स जो हैं वो कॉन्जॉइंट हैं, कोलेटरल हैं, ओपन हैं और एंडार्क हैं, और ये रिजेंबल करते हैं डाइकॉट स्टेम से। क्यों? क्योंकि आप एंजियोस्पर्म्स अगर पढ़ते हैं, वो थर्ड ईयर में आप पढ़ेंगे तो एंजियोस्पर्म्स में दो प्रकार के प्लांट होते हैं, एक डाइकॉट प्लांट होता है, एक मोनोकॉट प्लांट होता है। तो जो डाइकॉट प्लांट है अगर उसका आप स्टेम का स्ट्रक्चर देखते हो तो वो भी इसी प्रकार का आपको दिखाई देता है। दूसरी बात कि हमने पिछले वीडियो में आपको एनाटमी ऑफ रूट बताया था, तो एनाटमी ऑफ रूट में मैंने आपको बताया था कि जो वस्कुलर बंडल्स होते हैं वो वस्कुलर बंडल्स आपके रेडियल होते हैं वहाँ पर, लेकिन अगर आप यहाँ देखते हो तो यहाँ वस्कुलर बंडल आपको कॉन्जॉइंट कोलेटरल दिखाई देते हैं और ओपन दिखाई देते हैं, एंडार्क दिखाई देते हैं। क्या मतलब है? कॉन्जॉइंट कोलेटरल से मतलब है कि जो जाइलम है उसी रेडियस पे आपको फ्लोएम दिखाई देता है। कॉन्जॉइंट कोलेटरल का मतलब ओपन का मतलब है कि वस्कुलर बंडल में कैम्बियम का पाया जाना, जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम पाया जाता है। तीसरा एंडार्क वस्कुलर बंडल, तो एंडार्क से मतलब होता है कि जहाँ पर प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ पाया जाए, तो वो होता है endarch type of vascular bundle. और रिजेंबल करता है ये डाइकॉट स्टेम से। पाँच से दस वस्कुलर बंडल अरेंज होते हैं रिंग के अंदर। एंडोडर्मिस और पेरिसाइकिल यहाँ पर क्लियर नहीं होती हैं। जाइलम रेज जो हैं वो कनेक्ट करती हैं कॉर्टेक्स को पिथ रीजन से, है ना। तो ये सारा आपको स्ट्रक्चर जो है इसमें दिखाई देगा। एंडार्क जाइलम जो है उसमें आप देख सकते हो ट्रैकीड्स, सिर्फ ट्रैकीड्स उसमें आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं। फ्लोएम जो है वो प्रेजेंट होता है वेंट्रल साइड पे and consist of sieve cells, sieve plates, phloem parenchyma and albuminous cells, मतलब कंपेनियन सेल्स नहीं पाए जाते। Intrafascicular cambium is present between xylem and phloem. Intrafascicular cambium क्यों कह रहे हैं? इंट्रा मतलब अंदर, मतलब जो बंडल के अंदर हो। कैसे होगा? जैसे मान लीजिए सपोज अगर ये आपका वस्कुलर बंडल है तो इस वस्कुलर बंडल के अंदर, ये ड्रॉ देखिए यहाँ पे अच्छे से नहीं होता, सिर्फ आपको रफ डायग्राम में आपको समझाने के तौर पे बता रही हूँ। ये जो लाइन है वो एक तरीके से आपकी हो गई कैम्बियम, this is cambium. अंदर की तरफ में आपको जाइलम, ये हो गया आपका जाइलम और ये आपका है फ्लोएम।
तो अगर इस तरीके का बंडल है तो ये कॉन्जॉइंट कोलेटरल बंडल हो गया। कैम्बियम यहाँ मौजूद है तो ये ओपन टाइप ऑफ बंडल हो गया, open type of vascular bundle. और ये जो पॉइंट है, टिप है, यहाँ पर प्रोटोजाइलम प्रेजेंट है और ये अगर पिथ के साइड में है then the bundle is endarch. तो इस तरीके का बंडल है। तो अब इसमें ये जो कैम्बियम के बीच के अंदर जो, ये बंडल के बीच में जो कैम्बियम है इसको कहते हैं इंट्रा फेसिकुलर। इंट्रा मीन्स अंदर, वेस्कुलर बंडल के अंदर। अब जब बाद में सेकेंडरी ग्रोथ आप देखेंगे तो पूरी रिंग के अंदर आपको कैम्बियम दिखाई देगी। कैसे? जैसे ये अगर आपके बंडल प्लेस्ड हैं, सपोज ये आपके बंडल प्लेस्ड हैं, इस तरीके से बंडल अगर प्लेस्ड हैं तो इन बंडल्स के बीच वाला ये हिस्सा तो है इंट्राफेसिकुलर और ये, ये जो हिस्सा है दो बंडल के बीच में, इसको कहते हैं फेसिकुलर कैम्बियम। तो इंट्राफेसिकुलर, ये तो है इंट्राफेसिकुलर, this is इंट्राफेसिकुलर, ये होता है आपका फेसिकुलर। तो इंट्राफेसिकुलर एंड फेसिकुलर कैम्बियम दोनों मिलके क्या बनाते हैं, रिंग बनाते हैं कैम्बियम की, जो कि वस्कुलर बंडल के बीच का और दोनों बंडल के बीच का कैम्बियम होता है। और ये रिंग जो है बाद में फिर सेकेंडरी ग्रोथ करता है। ये हम जो अभी हमने जो ये स्ट्रक ये पढ़ रहे हैं, हम ये जो पॉइंट्स पढ़ रहे हैं, ये सब हमने एक तरीके से यंग शूट के पॉइंट्स हैं। ये देखिए अब टी एस है, many leaf traces are present, small parenchymatous pith is present in the centre. सबसे बीच में आप ये देख रहे हैं ये पिथ है, और अगर आप देखेंगे बाहर में तो ये आपको एपिडर्मिस दिखाई दे रही है जो डार्क कलर के सेल्स हैं। फिर कॉर्टेक्स में आपको रेजिन कैनाल्स दिखाई दे रही हैं। फिर आपको कहा गया कि कॉर्टेक्स भी दो प्रकार का है, बाहर स्क्लेरेनकाइमेटस सेल्स हैं तो उसको हाइपोडर्मिस हमने कह दिया यहाँ पर, और कॉर्टिकल जो रीज़न बता रहे हैं वो एक तरीके से पैरेन्काइमेटस होता है। फिर ये लीफ, ये तो है लीफ बेसेस जो कट गए साथ में, स्केली लीव्स हैं ये जो, ये जो आसपास आपको देख रहे हैं ये सब स्केली लीव्स जो स्टेम पे लगे हुए हैं। बेसिकली ये इस तरीके का वेवी आउटलाइन का ये एक अंदर का बीच का जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हो ये है आपका टी एस लॉन्ग शूट। अब इसमें अभी देखिए पूरी रिंग मौजूद है, ये एक पूरी रिंग के अंदर वस्कुलर बंडल्स पाए जाते हैं और ये वस्कुलर बंडल्स में बाहर की तरफ में फ्लोएम और अंदर की तरफ में आपको जाइलम दिखाई दे। कोई भी बंडल आप देखते हैं, जैसे ये बंडल देखा आपने, ये जाइलम, ये फ्लोएम सॉरी, और ये डार्क कलर का जो है वो जाइलम है। कोई भी बंडल आप देख सकते हैं। ये आपका रेजिन कैनाल्स आपको कॉर्टेक्स में, तो ये एक सिंपल स्ट्रक्चर है, बीच में पिथ है। ये एक सिंपल स्ट्रक्चर है एक उसका आपके यंग शूट का आप कह सकते हो।
ठीक है। अब सेकेंडरी ग्रोथ जब होती है तो सेकेंडरी ग्रोथ बिल्कुल सिमिलर होती है as in the dicot stem. जिस प्रकार से डाइकॉट स्टेम के अंदर सेकेंडरी ग्रोथ होती है उसी प्रकार की सेकेंडरी ग्रोथ यहाँ भी देखने को मिलती है। कॉर्क कैम्बियम जो है वो भी बनता है कॉर्टिकल रीजन के अंदर, जैसे कि हमने रूट में भी पढ़ा था, यहाँ पर भी कॉर्क कैम्बियम फॉर्म होता है और वो कट करता है कॉर्क टुवर्ड्स आउटर साइड, बाहर की तरफ में कॉर्क बनता है और इनर साइड में सेकेंडरी कॉर्टेक्स। तो कॉर्क कैम्बियम जो है बाहर की तरफ कॉर्क बनाएगा, अंदर की तरफ में सेकेंडरी कॉर्टेक्स बनाएगा। बहुत सारे टेनिन और रेजिन कैनाल्स डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं प्राइमरी कॉर्टिकल रीजन के अंदर। Cambium cut secondary phloem towards outer side and secondary xylem towards inner side. अब ये तो कॉर्क कैम्बियम की बात हो गई जो कि कॉर्टेक्स रीजन में बनता है। जो एक वस्कुलर रीजन में जो कैम्बियम फॉर्म होता है, जो रिंग बनती है, वो बाहर की तरफ में सेकेंडरी फ्लोएम काटती है और अंदर की तरफ में सेकेंडरी जाइलम बनाती है। ये आपको ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अगर कुछ भी प्रश्न इस तरीके का आता है तो आपको ये सब लिखना पड़ेगा। अब जो सेकेंडरी ग्रोथ जब होता है तो सेकेंडरी ग्रोथ होने पर कैम्बियम से सेकेंडरी फ्लोएम बाहर की तरफ बनता है, तो जो प्राइमरी फ्लोएम है उस पर प्रेशर पड़ता है और वो बिल्कुल क्रश हो जाता है, बिल्कुल पुश हो जाता है towards the outer side. In the secondary xylem, और उसी तरफ में अगर आप सेकेंडरी जाइलम की बात करते हो तो उसमें आपको एनुअल रिंग्स दिखाई देती हैं। कैसे कि स्प्रिंग और ऑटम दो सीज़न हैं, तो जो स्प्रिंग वुड है वो फॉर्म होती है स्प्रिंग सीज़न में और वो थिन वॉल्ड होती है, थिन वॉल्ड स्ट्रक्चर है। और जो ऑटम में जो वुड फॉर्म होती है वो थिक वॉल्ड है और present, it is present alternately. भाई एक बार एक सीज़न आएगा फिर अगला सीज़न आएगा, तो स्प्रिंग सीज़न के अंदर जो बनेगा वो स्प्रिंग वुड कहलाएगा, ऑटम सीज़न में जो बनेगा वो ऑटम वुड कहलाएगा। और इस तरीके का जो कॉम्पैक्ट वुड होता है उसको हम कहते हैं पिक्नोजाइलिक वुड। ये जो पाइनस है इसमें पिक्नोजाइलिक वुड मिलता है जो कि कॉम्पैक्ट टाइप का वुड होता है। अब प्लांट की जो एज है वो भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आप लॉन्ग शूट को या स्टेम को काटते हो, लॉग को काटते हो, तो उसमें आपको इस तरीके की लेयर्स दिखाई देंगी और ये लेयर्स जो दिखाई देती हैं उसमें एज ऑफ द प्लांट, आप जितनी लेयर आपको दिखाई देगी उतने ही साल हो गए उस प्लांट को, क्योंकि हर साल वो एक एक, हर साल में सीज़न आता है, स्प्रिंग आता है, ऑटम होता है, तो ये दोनों रिंग मिला के एक एनुअल रिंग बन जाएगी। तो इस तरीके से कैलकुलेट करके एज ऑफ द प्लांट भी निकाला जा सकता है। तो अगर इस पे भी अगर आप वुड पे या एनुअल रिंग पे वीडियो देखना चाहते हैं तो ये भी चैनल के ऊपर मेरा वुड से रिलेटेड, टाइप ऑफ वुड से रिलेटेड और एनुअल रिंग से रिलेटेड वीडियो है, आप चाहें तो देख सकते हैं।
अब आते हैं कि below secondary xylem, secondary xylem के अंदर की तरफ में क्या प्रेजेंट है, group of endarch primary xylem. जो प्राइमरी जाइलम है वो एंडार्क कंडीशन में अंदर की तरफ में मौजूद है। Some of the medullary rays connect the pith with the cortex are called primary medullary rays, while the other run in between secondary xylem and secondary phloem are called secondary medullary rays. अब आप देखेंगे, जब अभी स्ट्रक्चर देखेंगे तो आप देखेंगे कुछ मेडुलरी रेज जो है वो कॉर्टेक्स से पिथ तक आती है। वो कौन सी मेडुलरी रेज है? वो प्राइमरी मेडुलरी रेज है, प्राइमरी स्ट्रक्चर है वो, क्योंकि आपको वो यंग स्टेम में भी दिखाई देता है। जबकि ओल्ड स्टेम जो है जिसमें कि सेकेंडरी ग्रोथ शुरू हो चुकी है, उसमें अगर आप मेडुलरी रेज देखेंगे तो वो सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम के बीच में पाई जाती है, तो उसको हम सेकेंडरी मेडुलरी रे के नाम से जानते हैं। सेंट्रल पार्ट अगर हम देखते हैं, वुड का सेंट्रल पार्ट देखते हैं, तो सेंट्रल पार्ट जो है वो पैरेन्काइमेटस पिथ, पिथ होता है। रेजिन कैनाल्स प्रेजेंट होती हैं कॉर्टेक्स के अंदर, सेकेंडरी जाइलम में, प्राइमरी जाइलम में, और कई बार पिथ में भी मौजूद हो सकती है। अब ये पूरा सेकेंडरी ग्रोथ का स्ट्रक्चर है कि किस प्रकार से, अ, यहाँ पर पाइनस के स्टेम में सेकेंडरी ग्रोथ शुरू होता है। तो मतलब फर्स्ट जो स्ट्रक्चर है, आप ये अगर डायग्राम देखते हैं तो ये प्राइमरी स्ट्रक्चर है, प्राइमरी, अ, स्टेम का स्ट्रक्चर है, जिसमें कि आप देख रहे हैं एपिडर्मिस आपको दिखाई दे रही है, ये कॉर्टिकल रीजन में रेजिन कैनाल्स दिखाई दे रही हैं आपको, फिर आपको ये बंडल्स दिखाई दे रहे हैं जिसमें कि इंट्राफेसिकुलर जाइलम आपको दिखाई दे रहा है, बीच में इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम दिख रहा है, सॉरी, और अंदर की तरफ में जाइलम, बाहर की तरफ में फ्लोएम दिखाई दे रहा है। अब जो है इसके अंदर जब सेकेंडरी ग्रोथ स्टार्ट होने लगता है तो देखिए ये पूरी कैम्बियम की रिंग फॉर्म हो गई, कैम्बियल रिंग है ये, और ये इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम एंड ये जो बीच में है फ्लोएम और सॉरी दो बंडल के बीच का जो हिस्सा है that is fascicular cambium. तो इंट्राफेसिकुलर एंड फेसिकुलर कैम्बियम दोनों मिलके एक रिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं जो कि कैम्बियम रिंग कहलाती है। ठीक है, ये देखिए आप, अच्छा सॉरी ये सी स्ट्रक्चर था, ये बी में देखिए आप, ये देखिए interfascicular, intrafascicular and intrafascicular and interfascicular, ये थोड़ा सा गड़बड़ लिखा हुआ है। ये आपका, अ, ये वाला एरो तो आएगा यहाँ पर, ये है इंट्रा फेसिकुलर, ये है बीच का पोर्शन जो है this is interfascicular, मतलब दो बंडल के बीच में जो कैम्बियम है that is interfascicular, और बंडल के अंदर जो कैम्बियम है that is intrafascicular cambium. तो इसके बाद ये दोनों, अ, बन रहे हैं और फिर ये जुड़ गए यहाँ पे, देखिए पूरी रिंग बन गई सी में।
डी अगर आप देखते हो तो यहाँ पर सेकेंडरी ग्रोथ शुरू हो गई है और हर एक सेकेंडरी कैम्बियम जो कैम्बियम रिंग बना रहा है, वो कैम्बियम जो है वो क्या काटेगा? जाइलम और फ्लोएम बनाएगा। अंदर की तरफ जाइलम, सेकेंडरी जाइलम और बाहर की तरफ सेकेंडरी फ्लोएम बनाएगा। और वो ये, ये जो बहुत सारे गोले गोले आपको दिख रहे हैं, ये स्प्रिंग एंड ऑटम वुड दिखा रखे हैं। लास्ट वाला डायग्राम आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे आपको समझ में आएगा। इसमें देखिए आप, अ, ये आपको कॉर्क दिखा रखा है, देखिए एपिडर्मिस दिखा रखा है। एपिडर्मिस बाद में जब बहुत सारा कॉर्क बन जाता है तो रप्चर भी हो जाती है। ये कॉर्क है। फिर अंदर में आप देखिए ये फेलोजन, फेलोजन इज़ एक तरीके से आप बोलोगे कैम्बियम की रिंग है, कॉर्क कैम्बियम को ही बोलते हैं हम फेलोजन। और फिर उसके बाद अंदर आप और अंदर देखिए तो आपको वस्कुलर रीजन के अंदर भी एक कैम्बियम जो लाइनिंग वाली है वो कैम्बियम रिंग आपको दिखाई दे रही है। कैम्बियम रिंग देखिए बाहर की तरफ में सेकेंडरी फ्लोएम काटती है, अंदर की तरफ में जाइलम काटती है। अब जाइलम में दो प्रकार के वुड हैं, जाइलम को वुड बोलते हैं। तो ये यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑटम वुड बन रहा है और स्प्रिंग वुड फॉर्म हो रहा है। तो स्प्रिंग और ऑटम वुड दोनों फॉर्म होता है। अब प्राइमरी मेडुलरी रेज किसको बताया है? जो कि कॉर्टेक्स से पिथ तक जाती है, वो है primary medullary ray. Secondary medullary ray clear नहीं हो रहा इसमें इतना। सेकेंडरी मेडुलरी रे क्या है? जब सेकेंडरी फ्लोएम से सेकेंडरी जाइलम तक की मेडुलरी रे हो तो। ये देखिए एक हिस्सा है उसी डायग्राम का। ये जो आपका डायग्राम है, ये वाला जो डायग्राम है, इसका एक, एक हिस्से को हमने सेलुलर डायग्राम की तरह यहाँ पर दिखाया है। ओल्ड स्टेम है ये, रिंग किस प्रकार से फॉर्म होती है ये दिखा रहा है। तो ये जो रीज़न है देखिए, सबसे बाहर क्यूटिकल एपिडर्मिस दिखाई दे रहा है, अंदर की तरफ में कॉर्क फॉर्म हो रहा है, कॉर्क कैम्बियम से कॉर्क बन रहा है, अंदर ये सेकेंडरी कॉर्टेक्स है। इसमें आपको रेजिन कैनाल ये देखिए दिखाई हुई है, ये दिखाई हुई है रेजिन कैनाल आपको दिखाई दे रही है। फिर आता है ये सेकेंडरी फ्लोएम, और बिल्कुल क्रश्ड, ये जो पतले पतले से बारीक बारीक से सेल दिखा रखे हैं वो क्रश हो गए प्राइमरी फ्लोएम सेल्स। फिर कैम्बियम है, कैम्बियम के अंदर की तरफ में ये जो सेकेंडरी फ्लोएम देखा, सेकेंडरी फ्लोएम के बाद आप देखेंगे कैम्बियम, कैम्बियम जो है वही बाहर की तरफ में सेकेंडरी फ्लोएम बनाता है, अंदर की तरफ में ये पूरा सेकेंडरी जाइलम बनाता है। अब सेकेंडरी जाइलम में भी दो प्रकार के वुड बन रहे हैं, spring wood and autumn wood. तो ये स्प्रिंग वुड है जो कि थिक वॉल्ड सेल आप देख रहे हो बना रखा है, ये हमने देखिए पढ़ा भी था यहाँ पर, ये आपको बता देती हूँ एक बार फिर से। ये देखिए स्प्रिंग वुड जो है ये थिन वॉल्ड सेल बना रहा है, autumn wood thick walled cell बना रहा है। ये यहाँ पर आप देख रहे हो बहुत सारा स्प्रिंग वुड बनता है, ये जो ज़्यादा पार्ट है this is spring wood, और ये जो कम पार्ट है वो है ऑटम वुड, है ना। तो स्प्रिंग वुड ज़्यादा बन रहा है, स्प्रिंग सीजन में बनता है, ऑटम वुड कम बन रहा है। और ये ऐसा कॉम्पैक्ट जो स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा है, ये इस तरीके के वुड को कहते हैं पिक्नोजाइलिक वुड।
सेकेंडरी मेडुलरी रेज देख रहे हो आप, ये ये देखिए यहाँ फ्लोएम से जाइलम की तरफ में जो रेज हैं ये इनको सेकेंडरी मेडुलरी रेज कहते हैं। अगर कॉर्टेक्स रीजन से यहाँ से पूरा पिथ तक अगर कोई रे आती तो वो प्राइमरी रे कहलाती, लेकिन ये कहाँ से आ रही है, फ्लोएम से सेकेंडरी, प्राइमरी, सेकेंडरी फ्लोएम से सेकेंडरी जाइलम तक आ रही है, तो ये सेकेंडरी मेडुलरी रे कहलाएगी। इसमें भी जाइलम के अंदर भी आपको रेजिन कैनाल्स देखने को मिल रही है और अंदर की तरफ में प्राइमरी जाइलम भी प्रेजेंट है और बिल्कुल अंदर पिथ है। अब अगर आप एनुअल रिंग की बात करते हो तो एक, एक स्प्रिंग वुड और एक ऑटम वुड, ये देखिए ये वाला मिला के एक स्प्रिंग वुड और एक ऑटम वुड मिला के फर्स्ट रिंग हो गई, फिर ये स्प्रिंग वुड और ये ऑटम वुड ये मिला के सेकेंड रिंग हो गई। ये पूरा सेकेंडरी जाइलम है और ये एक एक एनुअल रिंग कहलाती है स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड मिला के। और इस तरीके से अगर आप स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड देखते जाते हैं तो आप एक तरीके से उस प्लांट की एज को भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि ये कितना पुराना प्लांट है with the help of secondary growth, कि कितना जाइलम उसके अंदर बना है, कितना वुड उसमें बना है, उससे हम एज भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लॉन्ग शूट जो है, शूट में हमने सिर्फ यहाँ पर प्राइमरी स्ट्रक्चर शूट का टीएस काटा, काट के अगर हम देखते हैं तो कैसा दिखता है, तो टीएस काट के देखते हैं तो किस प्रकार का प्राइमरी स्ट्रक्चर दिखता है और किस प्रकार से सेकेंडरी ग्रोथ होके सेकेंडरी या ओल्ड शूट आप कह सकते हो दिखाई देता है। नेक्स्ट इसका पार्ट जो है वो अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, जिसमें कि हम T L S, R L S वगैरह भी अगर काटते हैं तो किस प्रकार की रेज दिखती हैं, क्या दिखता है, वो हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.